तो ये टॉपिक आपका विश्व जलवायु प्रदेश और क्लाइमेट का मैक्सिमम टॉपिक हो चुका है। एक ये बचा है और जेट स्ट्रीम बचा है जिसका वीडियो आपको मिलना है। और जैसा कि आपने देखा ही है कि क्लाइमेटोलॉजी का जो यूनिट है इसमें हमने दो, एक प्रशांत सर ने कराया है और मैंने भी आपको शॉर्ट नोट्स प्रोवाइड कराए हैं। ठीक, तो जिस टॉपिक में अभी आपका जैसे चक्रवात का शॉर्ट नोट्स नहीं मिला है तो चक्रवात का भी मिल जाएगा। तो यानी कि और ये सभी यूनिट के आपको शॉर्ट नोट्स प्रोवाइड कराए जाएंगे जब एग्ज़ाम के पहले ही। ठीक, तो यहाँ पे देखिए विश्व जलवायु प्रदेशों की हम लोग बात करें तो आपने कोपेन का तो देख लिया था, थामथेट का भी देख लिया है। अलग अलग जो भूगोलवेत्ता थे इन्होंने अलग अलग वर्गीकरण किया था तो उसको आपने देख ही लिया है। अब इसमें एक सामान्य वर्गीकरण है, ठीक, जो जनरल क्लासिफिकेशन है क्लाइमेट का उसको हम लोग देख लेते हैं। तो सबसे पहले ये जानते हैं कि क्लाइमेट क्या होती है। तो क्लाइमेट जो है ये वायुमंडलीय जो दशाएं होती हैं, कब कौन सी वायुमंडलीय दशाओं में दशाओं में कौन सा आता है आपका ये <clears throat> वायुमंडलीय दशाओं के अंतर्गत आपका देखिए किसी स्थान का जो टेम्परेचर हो गया, प्रेशर हो गया, ह्यूमिडिटी यानी आर्द्रता हो गई, और पवन हो गया, वर्षण यानी प्रेसिपिटेशन हो गया, रेनफॉल, विंड और टेम्परेचर, प्रेशर, इसका ये क्या है प्रतिफल होती है यानी फंक्शन होती है, कार्य होते हैं। ये आपका इस तरह से भी आप लिख सकते हैं। ठीक, तो किसी भी क्षेत्र की वायुमंडल की या वायुमंडलीय दीर्घकालीन दशाओं के संयुक्त प्रभाव को जलवायु कहते हैं। तो जलवायु किसी स्थान पे एक दिन, दो दिन, तीन दिन या एक साल, दो साल, तीन साल में ये तय नहीं होती है, बल्कि इसके लिए कम से कम तीस से पैंतीस ईयर का ये डाटा यहाँ पे लिया जाता है किसी स्थान की जलवायु निर्धारण के लिए। और यही जो वायुमंडलीय दशाएं हैं यदि इसमें परिवर्तन तात्कालिक हो, बहुत त्वरित हो, तो ये मौसम के अंतर्गत शामिल कर दी जाती हैं। ठीक, तो क्लाइमेट किसका प्रतिफल है? ताप, दाब, आर्द्रता, पवन और वर्षण का। ठीक, अब यहाँ से देखिए आपकी परीक्षाओं में एक प्रश्न पूछा जाता है कि जलवायु को प्रभावित करने वाला सबसे महत्वपूर्ण कारक कौन है? तो सबसे ज़्यादा जो प्रभाव डालेगा क्लाइमेट पे वो आपका टेम्परेचर है। इसकी वजह से सारी चीज़ों में परिवर्तन होता है। टेम्परेचर की वजह से क्या होगा? प्रेशर में बदलाव होगा, आर्द्रता में बदलाव होगा, पवन जो है हल्की यानी ठंडी और गर्म भी इसी के द्वारा होती है। वर्षण का भी प्रभाव टेम्परेचर से ही डिफाइन हो जाता है। यानी कि यदि यहाँ पे टेम्परेचर को बदल दिया जाए तो यहाँ पे प्रेशर में भी परिवर्तन होगा, रेनफॉल में भी होगा, ह्यूमिडिटी में भी होगा, और आपका जो पवन है उसकी गतियों में भी परिवर्तन होता है। तो इसीलिए जो जलवायु के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक है वो आपका ताप है। अब यहाँ से देखिए जो विभिन्न जलवायु प्रदेश हैं उसको आप यही फिगर से समझ सकते हैं कहाँ पे कौन सा और किधर कौन सा है। ठीक, तो चलिए यहाँ से आपका दिया गया है तो सबसे पहले आपका देखिए ये आपका क्या है, जीरो डिग्री है, इधर आपका ये इक्वेटोरियल यहाँ तक हो गया, ठीक। फिर देखिए आपका यहाँ पे आपका क्या है, सवाना या सूडान टाइप जलवायु है। उसके बाद कौन सा आ जाता है, ये जो एच ए एल लिखा है ये हॉट डेजर्ट है, ठीक। और ये आपका सहारा टाइप क्लाइमेट इसी में आ जाएगी, ट्रॉपिकल मानसूनल क्लाइमेट भी इसी में आ जाएगी, और सेम यही उत्तर दक्षिण दोनों में देखने को, यानी कि उत्तरी अक्षांश और दक्षिणी अक्षांश दोनों में देखने को मिलेगा। इसके बाद देखिए आपका चाइना टाइप क्लाइमेट है, मेडिटेरेनियन है, इन सबका डिटेल आगे है, एक बार इसमें आप नॉर्मली देख लीजिए। सेंट लॉरेंस टाइप है, ये कॉन्टिनेंटल टाइप है, और इधर आपका जो है चाइना टाइप हो गया, ये भी सेंट लॉरेंस। ये देखिए भूमध्य सागरीय इसी में आता है, पूर्वी एशियाई देश जो है जैसे चाइना टाइप की जलवायु जहाँ पे है इसमें आ जाते हैं। पश्चिमी यूरोपीय तुल्य जलवायु, ये भी आपका यहाँ पे देखिए सेंट लॉरेंस तुल्य के अंतर्गत आ जाती है, और वर्ष भर वर्षा इसमें देखने को मिलती कहाँ पे, ये आपका जीरो डिग्री वाले पे। और भूमध्य सागरीय जलवायु यहाँ पे है, देखिए मेडिटेरेनियन सी है। और यहाँ पे देखिए टैगा क्लाइमेट, तो टैगा एक बात ध्यान रखिए, टैगा केवल आपका उत्तरी गोलार्ध में ही टैगा क्लाइमेट पाई जाती है, दक्षिणी गोलार्ध में नहीं पाई जाती। इसके बाद आपका टुंड्रा है, यहाँ भी टुंड्रा है। ओके, चलिए एक एक करके यहाँ पे हम लोग डिफाइन करते हैं पूरा। तो सबसे पहले ये देखते हैं कि विषुवत रेखीय जलवायु, तो विषुवत रेखीय जलवायु को ए एफ से प्रदर्शित करते हैं। और यहाँ पे देखिए विस्तार इसका पाँच डिग्री से लेकर दस डिग्री उत्तरी और दक्षिणी अक्षांशों के मध्य इसका विस्तार पाया जाता है। और कहीं-कहीं ये पाँच से लेके चौदह या पाँच से लेके पंद्रह के आसपास भी देखी जाती है, जब ये उस स्थिति में होता है जब शिफ्टिंग होता है, ठीक। टेम्परेचर जो है, तापीय जो रेखा होती है या N I T C Z आप कह सकते हैं कि उसका जब शिफ्टिंग होता है उत्तर की ओर, तब जो है इसका जो अक्षांश है यानी इस कहाँ तक ये पाया जाता है, तो उसकी विस्तार में ये परिवर्तन देखने को मिलता है। बेसिकली आपका जो सवीन सर की किताब है उसमें भी फाइव डिग्री से टेन डिग्री आपको मिल जाएगा, ठीक। वर्ष भर यहाँ पे क्या होता है, उच्च तापमान होती है, उच्च वर्षा भी होती है, यानी कि हाई टेम्परेचर हाई रेनफॉल देखने को मिलता है। औसत वार्षिक तापमान की बात करें तो बीस डिग्री के आसपास होता है और अधिकतम यहाँ पे तीस से लेकर बत्तीस डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर यहाँ पे होता है। ये जलवायु प्रदेश में शीत ऋतु अनुपस्थित रहती है, ठीक। और कभी-कभी दिन रात के तापमान में दस से लेकर बारह डिग्री का अंतर यहाँ पाया जाता है। दिन की अपेक्षा रात में तापमान जो है दस से बारह डिग्री कम हो जाता है। और ये कहीं-कहीं आपको लिखा रहेगा, देखिए यहाँ पे इक्कीस से लेकर चौबीस डिग्री सेंटीग्रेड में गिरावट यहाँ पे देखी जाती है, यानी कि लगभग बीस सेंटीग्रेड के आसपास की गिरावट भी यहाँ पे संभावित है कि यानी रात में जो समय का तापमान है रात का वो इक्कीस से लेकर चौबीस तक गिर जाता है, जबकि दिन में या दोपहर के समय ये उनतीस से लेकर चौंतीस के आसपास तक पहुँच जाता है।
तो दैनिक तापांतर जो कि वार्षिक तापांतर से अधिक होता है, यह पाँच डिग्री सेंटीग्रेड से दस डिग्री सेंटीग्रेड के बीच अंकित किया जाता है। इसी कारण यह कहा जाता है कि विषुवत रेखीय जलवायु प्रदेश के लिए रात्र ही शीत ऋतु का यहाँ पे काम करती है। ठीक, यहाँ पे नॉर्मली क्या होता है, शीत ऋतु का अभाव होता है, लेकिन जो रात में तापमान गिर जाता है तो इसकी वजह से क्या होता है, विषुवत रेखीय प्रदेशों में रात्रि को ही, रात को ही वहाँ शीत ऋतु कहा जाता है। अब देखिए यहाँ से प्रश्न इस तरह से भी पूछे जा सकते हैं कि किस जलवायु प्रदेश में रात को ही शीत ऋतु कहा जाता है, या विषुवत रेखीय जलवायु प्रदेश में शीत ऋतु का अभाव पाया जाता है, लेकिन फिर भी शीत ऋतु किसे कहा जाता है, तो आप कह सकते हैं कि रात्रि में तापमान के गिरावट को विषुवत रेखीय शीत ऋतु के नाम से भी जाना जाता है। क्लियर हुआ यहाँ तक। यहाँ उच्च तापमान के कारण दोनों गोलार्धों की सनमार्गी पवनों का तेजी से आरोहण होता है और इसी कारण यहाँ वर्ष भर निम्न वायुदाब की स्थिति स्थापित रहती है। ठीक, यहाँ पे टेम्परेचर हाई होता है और इसके कारण क्या होता है, अलग-अलग पवनों से जो ट्रेड विंड आती हैं, देखिए आपका ट्रेड विंड का जो दिशा है वो इस तरह से रहती है और इसकी दक्षिण में इस तरह से रहती है, जीरो से तीस ये चलती हैं। ठीक, तो जब इनकी दिशाएं यहाँ पे, तो दोनों क्या करेंगी, हवाएं यहाँ पे आके गिरेंगी और क्या ये क्या करेंगी, आरोहण इसका होगा यहाँ पे, और इसकी वजह से यहाँ पे जो प्रेशर जनरेट होगा ये निम्न दाब हो जाएगा। ठीक, इसीलिए यहाँ पे बोला जाता है कि ये आपका इक्वेट-, इक्वेटर पे, यहाँ पे देखिए फिगर आपको दिखाया भी गया है, ये आपका यहाँ पे देखिए लो प्रेशर है, जैसे ऊपर आ जाएंगे ये वेस्टर्ली जो है, वेस्टर्लीज की दिशा इस तरह से हो जाती है, यानी पछुआ पवनों का, और इधर आपका दक्षिणी गोलार्ध में इस तरह से हो जाती है। और ये क्या होती है, यहाँ पे आपका हाई प्रेशर बेल्ट होता है, क्योंकि यहाँ पे आरोहण हुआ, आरोहण की वजह से यहाँ पे देखिए तीस से पैंतीस के बीच ये यहाँ पे भी पवनों का आरोहण होता है, और इसी की वजह से तीस से पैंतीस के आसपास आप जानते हैं कि प्रेशर यहाँ पे, प्रेशर की वजह से जो नावें हैं, जैसे मान लीजिए जो व्यापारी नाव लाते थे उस पर घोड़े वगैरह लाद के, तो इसकी वजह से उनके नावों पर प्रेशर बढ़ जाता था और उनकी नावें डूबने लगती थी। डूबने से बचाने के लिए क्या करते थे वो, जो घोड़े हैं इनको समुद्र में फेंक देते थे और समुद्र में फेंकने की वजह से इनकी नाव हल्की हो जाती थी और ये डूबने से बच जाती थी। तो इसीलिए तीस से पैंतीस को क्या बोला गया है, अश्वक्षांश कहते हैं। ठीक, हॉर्स लैटिट्यूड के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर देखिए वायुदाब पेटियों के खिसकाव से कभी-कभी जो इक्वेटोरियल का विस्तार है वो पंद्रह से लेकर पच्चीस डिग्री पर भी इक्वेटोरियल क्लाइमेट मिलती है, यानी विषुवत रेखीय जलवायु मिलती है। किसकी वजह से, वायुदाब पेटियों का शिफ्टिंग की वजह से। तो यहाँ तक क्लियर हुआ। अब यहाँ हम लोग नेक्स्ट देखते हैं, 21 मार्च तथा 23 सितंबर को यहाँ अति निम्न दाब होता है। कहाँ पे? इक्वेटोरियल क्लाइमेट में निम्न दाब की स्थिति बन जाती है, अर्थात डोलड्रम की जो आदर्श स्थिति है ये आपका 21 मार्च और 23 सितंबर के बीच यहाँ पे बनती है। यानी अत्यधिक यहाँ पे क्या होता है, वातावरण शांत और निस्तब्ध क्षेत्र यहाँ पे उसकी स्थिति बन जाती है, जिसे डोलड्रम कहा जाता है। ठीक, और डोलड्रम जो पेटी है ये आपका फाइव डिग्री के आसपास, जीरो से फाइव डिग्री दोनों गोलार्धों में पाई जाती है। याद रखिएगा, ये प्रश्न पूछे जाते हैं। अब यहाँ पे देखिए रेनफॉल की स्थिति क्या होती है, यानी आर्द्रता की स्थिति क्या होती है, कहाँ पे हम लोग देख रहे हैं, ये आपका भूमध्य रेखीय जलवायु के अंतर्गत हम लोग देख रहे हैं। ठीक, तो यहाँ पे रेनफॉल की हम लोग बात करें तो रेनफॉल मैक्सिमम मात्रा में होता है, वर्ष भर होता है। ठीक, यहाँ पे मूसलाधार संवहनी प्रकार की वर्षा होती है और औसत वार्षिक वर्षा देखिए 200 सेंटीमीटर प्लस होती है। इक्वेटर पर एग्जैक्ट लगभग 250 सेंटीमीटर के आसपास देखी जाती है। यही 10 डिग्री की हम लोग बात करें, 10 डिग्री उत्तरी गोलार्ध में या उत्तरी अक्षांशों पे 250 प्लस होती है, उत्तरी और दक्षिणी में दोनों में। यहाँ की औसत वार्षिक वर्षा 250 सेंटीमीटर से अधिक रहती है। देखिए यहाँ पे आपको कितना चीज़ें मिली, इक्वेटर, एग्जैक्ट इक्वेटर पे क्या होता है, 250 सेंटीमीटर के आसपास औसत वार्षिक वर्षा होती है, लेकिन पूरे इक्वेटोरियल क्लाइमेट में जीरो से लेके पंद्रह, पच्चीस या पाँच से लेके दस तक, ठीक, इसके बीच जो यहाँ पे रेनफॉल होता है इसका जो डाटा है वो आपका 200 सेंटीमीटर से अधिक होता है। परीक्षाओं में इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। और यहाँ पे अधिकतम वर्षा जो होती है वो दोपहर के बाद होती है और गरज और बौछारों के साथ, तड़ी झंझा के साथ यहाँ पे प्रचुर मात्रा में वर्षा होती है। इस क्षेत्र में शीत ऋतु नहीं पाई जाती है। ठीक, और यहाँ पे जो तापांतर होता है वो लगभग आपका नगण्य पाया जाता है, यानी बहुत अल्प पाया जाता है। यहाँ संवहनी प्रकार की वर्षा होती है। और वर्षा किन बादलों से होती है? कपासी बादलों के द्वारा तड़ित झंझा से युक्त वर्षा होती है। कब होती है? दोपहर के बाद होती है। ठीक, अब यहाँ पे देखिए वनों की हम लोग बात करें तो यहाँ पे सदाबहार वनों की, वनों का विस्तार ज़्यादा पाया जाता है। इस जलवायु प्रदेश में सदाबहार वन अधिक पाए जाते हैं, सदाबहार वर्षा वन ही मैक्सिमम पाए जाते हैं और ये विश्व के सबसे सबसे घने वन होते हैं। अमेजन के वनों को, ठीक, अमेजन के जो घने वन हैं इनको क्या बोला जाता है? इनको सिल्वा या सिलवास कहते हैं। यहाँ ऐसे वन भी होते हैं जिसमें मानव प्रवेश नहीं कर सकता है, अतः इसे क्या बोलते हैं? इसे कुमारी वन के नाम से भी जाना जाता है। तो ये सब फैक्ट चीज़ें हैं, आप याद रखिएगा।
ये वन व्यावसायिक दृष्टि से कम महत्वपूर्ण होते हैं क्योंकि ये इतने सघन होते हैं कि इनका दोहन करना बहुत अत्यधिक कठिन होता है। जैसे मान लीजिए कि एक वृक्ष यहाँ पे आपका ऐसे हो गया, ठीक, दूसरा भी यहीं पे आपका ऐसे ऐसे उग जाएगा, या इतना सघन होता है कि इसको आप काट के निकाल भी नहीं सकते हैं। यहाँ पे विभिन्न प्रकार की लताओं का भी बसेरा हो जाता है इन पेड़ पौधों पे, ठीक, और इनकी लकड़ियाँ भी बहुत सख्त होती हैं कि आप इसको काट भी नहीं पाते हैं, तो इसीलिए इनका आर्थिक रूप से कम महत्व है। विभिन्न प्रजाति के वन के वृक्ष आपस में गुंथे होते हैं। इनमें काष्ठ या लकड़ी कम होती है, जो होती भी है वह क्या होती है, कठोर होती है। कठोर होगी तो आसानी से कटेगी नहीं। इन जंगलों के निचले भागों में विभिन्न प्रकार के विषाक्त सरीसृप पाए जाते हैं, जैसे सर्प हो गया, अजगर हो गया, मगरमच्छ हो गया, ठीक, ये सब पाए जाते हैं। कीड़े मकोड़े भी पाए जाते हैं, किंतु यहाँ वन पारिस्थितिकी की दृष्टि से ये अधिक महत्वपूर्ण है और इसका महत्व वन और अन्य नहीं बल्कि ये इकोलॉजी के अकॉर्डिंग यहाँ पे कहा गया है। तो यहाँ पे बस आपको ये समझना है कि ये आपका विषुवत रेखीय वनों को उष्णकटिबंधीय वर्षा वन भी कहते हैं, ठीक, वर्षा वन भी कहते हैं, ये भी याद रखिएगा। ये ट्रॉपिकल फॉरेस्ट है। और यहाँ पे यदि आपसे देखिए प्रश्न पूछा जाता है कि पारिस्थितिकी या जैव विविधता की रूप से सबसे ज़्यादा धनी जो है वन कौन से हैं, अब वनों की बात करेगा तो आपका उष्णकटिबंधीय वन आ जाएगा, आप इसको आंख मूंद के लगाएंगे, ठीक। यदि मान लीजिए कि विकल्प के तौर पे दे दिया कि प्रवाल, प्रवाल भित्तियों को भी जो वहाँ पे जैव विविधता पाई जाती है मैक्सिमम ये होती है, तो ये आप याद रखिएगा उष्णकटिबंधीय वर्षा वन में भी यहाँ जैव विविधता ज़्यादा पाई जाती है। इसके बाद देखिए इस जलवायु प्रदेश में विश्व की सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है, ये लिखा भी गया है, ये पूछा गया है, ये कम से कम हर एग्जाम में पूछा गया है, ठीक। प्रीवियस ईयर आप उठा के देखेंगे तो आपको मिल जाएगा। यहाँ की जैव विविधता का आकलन इस सर्वेक्षण से लगाया जा सकता है कि अमेजन बेसिन के सोलह हेक्टेयर क्षेत्रफल में जंतुओं की बीस हज़ार तथा वनस्पतियों की तीन सौ से अधिक प्रजातियां पाई जाती हैं। तो यानी जैव विविधता का एक आकलन की बात यहाँ पे कर रहा है कि अमेजन का यदि सोलह हेक्टेयर एरिया आप ले लें तो वहाँ पे लगभग बीस हज़ार से अधिक जानवर और जो पेड़ पौधे या वनस्पतियाँ हैं उसमें तीन सौ या तीन हज़ार से अधिक पाई जाती हैं। वृक्षों की यहाँ पे हम लोग बात करें तो कौन-कौन से वृक्षों की अधिकता है, आबनूस है, इबोनी, महोगनी, रोजवुड, सिनकोना, नारियल, केला, रबर, गाढ़ा पारचा, इबोनी हो ही गया यहाँ पे है, ठीक, चंदन, ताड़, ये वृक्ष हैं। अब देखिए आपसे जो प्रश्न पूछे जाते हैं इन वृक्षों का नाम दे देगा। यदि हम लोग बात करें जो उत्तराखंड असिस्टेंट प्रोफेसर का हुआ था, UPHESC से असिस्टेंट प्रोफेसर का, यहाँ पे आपका डायरेक्ट वृक्षों का नाम दिया था, पूछा था कि ये किस जलवायु प्रदेश का वृक्ष है।
ठीक, तो ये आप याद रखिएगा। इसीलिए वृक्ष और जंतुओं को थोड़ा बहुत आपको याद रखना है, लेकिन मैक्सिमम फोकस आपका वृक्षों पे होना चाहिए, क्योंकि डायरेक्ट आपका दे देता है कि किस वन का ये वृक्ष है। अधिकांश वृक्षों की लंबाई यहाँ पे साठ मीटर से अधिक होती है। ये जलवायु प्रदेश में निग्रो निग्रोटो प्रजाति से संबंधित जनजातियाँ निवास करती हैं, जैसे जायरे के पिग्मीज। और ये क्या करते हैं, यहाँ पे किला खाते हैं, ये वृक्ष पर झोपड़ी बनाकर रहते हैं। ये यहाँ पे जो लेटेराइट मृदा पाई जाती है, कहाँ पे, इक्वेटोरियल बेल्ट में। इसका रंग जो है ईंट के रंग के जैसा होता है। और इसमें जो है अधिपादप वृद्धि, जो परजीवी वनस्पतियाँ होती हैं, जैसे आपने देखा होगा अक्सर गाँवों में आम के जो वृक्ष हैं इसमें छोटी छोटी वनस्पतियाँ भी उगाती हैं ऐसे, ठीक, झाड़ियाँ टाइप की। तो ये इन्हें क्या बोला जाए, इन्हें अधिपादप या परजीवी वनस्पतियों के नाम से जाना जाता है। आप देखिए कि जो लेटेराइट मृदा है, यहाँ की मृदा में इक्वेटोरियल बेल्ट में जो मिट्टी पाई जाती है, यहाँ पे काली मृदा का भी विस्तार होता है, लाल भी मिट्टी पाई जाती है। और काली में आपका देखिए आयरन और मैग्नीशियम की अधिकता होती है। लाल में आपका फेरिक ऑक्साइड यानी आयरन के ऑक्साइड हो गया, मैग्नीशियम के ऑक्साइड हो गए, ठीक, और फेरस के ऑक्साइड ये इसमें पाए जाते हैं, इसीलिए इसका रंग लाल लाल होता है। ये काली में आपने देख ही लिया कि क्या क्या पाया जाता है, ठीक। अब देखिए कहाँ कहाँ पे ये जलवायु पाई जाती है, कौन सी जलवायु, इक्वेटोरियल करंट। ये आपका पेरू के उत्तरी भाग में, अमेजन बेसिन क्षेत्र में, जायरे बेसिन में, कोलंबिया के दक्षिण में, वेनेजुएला, गुयाना, सूरीनाम के दक्षिण में, इक्वाडोर, गैबन, कांगो और कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य में, युगांडा में, रवांडा में, बुरुंडी, कीनिया, सोमालिया के दक्षिण में, तंजानिया के उत्तरी भाग में, इंडोनेशिया में, मलेशिया में, Brunei, Singapore, Papua New Guinea. याद रखिएगा ये प्रश्न में भी पूछे जाते हैं, डायरेक्ट आपको दे देगा कौन सा इक्वेटोरियल बेल्ट में आता है, ठीक। विस्तार क्षेत्र की बात करें तो हम लोग अलग अलग यहाँ पे महाद्वीपों के अकॉर्डिंग देख ले रहे हैं। साउथ अमेरिका में देखिए Amazon basin, Ecuador, Peru, Bolivia, Colombia. Madhya America में Panama, Costa Rica, Nicaragua, Guatemala. और एशिया में मलेशिया, इंडोनेशिया, सिंगापुर, फिलीपींस। और अफ्रीका में देखिए कांगो बेसिन है, गिनी तट है, पूर्वी अफ्रीका तट है और अन्य देश जो आपने ऊपर देखे। फिगर आप देख सकते हैं यहाँ पे है ये, और यही वाला आपका इक्वेटोरियल बेल्ट का पूरा है, ठीक। तो यहाँ पे जो दिखाए गए देश हैं ये इसमें सभी आप क्या करिएगा, इक्वेटोरियल बेल्ट मान के चलिए, ठीक। अब दूसरा जो हमारे पास है ये सवाना प्रकार की जलवायु। सवाना प्रकार की जलवायु को ए डब्ल्यू से प्रदर्शित करते हैं, ठीक। ये कोपेन वाला मॉडल है और इसे सूडान तुल्य जलवायु भी कहते हैं। इसका विस्तार टेन डिग्री नॉर्थ से लेकर ट्वेंटी डिग्री नॉर्थ है और टेन डिग्री साउथ से लेकर ट्वेंटी डिग्री साउथ के मध्य इसका विस्तार पाया जाता है। समीन सिंह की किताब में आप देखेंगे तो आपको ये पाँच या दस डिग्री से लेके पंद्रह या बीस डिग्री के आसपास मिलेगा, तो यानी कि लगभग यही आपका आता है।
दस से बीस एक आपका यहाँ से मॉडल लिया गया है, तो इसमें दोनों आपको बताते चलें ताकि कोई दिक्कत बाद में ना हो। औसत वार्षिक वर्षा की यहाँ पे बात करें तो सौ से लेकर डेढ़ सौ सेंटीमीटर के मध्य होती है। वर्षा यहाँ पे ग्रीष्म ऋतु में सूर्य की लंबवत किरणों के निकट आने से संवहनीय प्रकार की होती है। कैसी होती है? संवहनीय प्रकार की वर्षा यहाँ पे होती है। यहाँ पे घास के बड़े बड़े मैदान भी मिलते हैं और साथ ही साथ यहाँ पे देखिए अलग अलग प्रकार की घासें यहाँ पे पाई जाती हैं। घासों का जो वर्गीकरण भी किया गया है। टेम्परेचर की यहाँ पे हम लोग बात करें तो लगभग देखिए तापमान जो औसत में सत्ताईस से अट्ठाईस के आसपास होता है और वर्षा ग्रीष्म ऋतु में होती है। किस प्रकार की? संवहनी प्रकार की। यह जलवायु प्रदेश सनमार्गी पवनों के अभाव में पड़ता है, इसी कारण यहाँ वर्षा न के बराबर होती है, यानी कि बहुत कम वर्षा प्राप्त करता है। ये लगभग नगण्य के बराबर कहा गया है यहाँ पे, लेकिन फिर भी वर्षा यहाँ पे होती है। और किन पवनों के प्रभाव से ये वर्षा नहीं होती? सनमार्गी या ट्रेड विंड की वजह से ये स्थिति यहाँ पे देखने को मिलती है। इसके बावजूद भी यहाँ पे लगभग चालीस से लेकर दो सौ सेंटीमीटर के आसपास वर्षा देखने को मिलती है। यहाँ पे रबड़, ताड़, महोगनी, ठीक, इस तरह के वृक्ष पाए जाते हैं और ये पतझड़ वृक्ष भी यहाँ पे मिलते हैं, जैसे साल, सागौन, ये सब वृक्ष भी यहाँ पे पाए जाते हैं। ठीक, कहाँ पे? सवाना प्रकार की जलवायु में। ठीक, आगे हम लोग यहाँ पे देखें कि यहाँ पे दिया है कि जहाँ सूर्य की किरण लंबवत होती है, यानी तापी विषुवत रेखा उसे कहते हैं, याद रखिएगा। ये देखिए आपका पीजीटी में पूछा गया था तापी विषुवत रेखा, तो सूर्य की किरणें जहाँ पे लंबवत हों और क्षैतिज किरणें जहाँ पे पड़ती हों तो ये देखिए भौगोलिक विषुवत रेखा कहा जाता है और ये आपका जीरो डिग्री अक्षांश दिखाया गया है। इस जलवायु प्रदेश में बड़ी बड़ी घासें विकसित होती हैं जिन्हें अफ्रीका में सवाना कहते हैं, वेनेजुएला और कोलंबिया में लानोज और ब्राज़ील में आपका कंपास के नाम से जाना जाता है। यह विश्व की एकमात्र जलवायु है। यह विश्व की एकमात्र ऐसी जलवायु है जिसका नामकरण यहाँ पर पाई जाने वाली वनस्पतियों के आधार पे है। ठीक, तो यानी कि सवाना प्रकार के यहाँ पे क्या पाई जाती हैं? घासें पाई जाती हैं। इस जलवायु प्रदेश की आदर्श दशा सूडान देश में पाई जाती है, इसी कारण से इसे सूडान तुल्य जलवायु भी कहते हैं। ठीक, यहाँ की घास के मैदानों में कहीं कहीं पतझड़ बन के वृक्ष पाए जाते हैं। पतझड़ बन के वृक्ष यानी कि जो हमने आपको बताया कि जैसे पतझड़ वनों में आपका साल, सागौन, आग इत्यादि प्रकार के वृक्ष ये पाए जाते हैं। हालांकि यहाँ पे सदाबहार वनों के वृक्ष भी पाए जाते हैं। महोगनी, रबड़ वगैरह का भी विस्तार कहीं कहीं देखने को मिलता है। इस प्रकार यह जलवायु प्रदेश पार्क के सदृश दिखाई देता है। याद रखिएगा, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, प्रश्न में आपका कई बार ये दिया गया है कि यह जलवायु प्रदेश कैसा होता है, पार्क नुमा दिखाई दे। पार्क नुमा, पार्क वगैरह में आप जानते हैं कि घासें भी होती हैं, पतझड़ वाले वृक्ष भी उगाए जाते हैं, ठीक। तो इसीलिए इस प्रदेश को पार्कलैंड प्रदेश भी कहा जाता है। ये पूछा गया प्रश्न है कि पार्कलैंड प्रदेश किसे कहा जाता है, तो सवाना जलवायु प्रदेशों को कहा जाता है। यहाँ की वनस्पतियों का भक्षण करने के लिए प्रकृति वहाँ शाकाहारी जंतुओं को जन्म देती है। उसके अलावा जैसे यहाँ पे कौन-कौन से जीव पाए जाते हैं, आपका हिरन हो गया, जिब्रा, जिराफ, खरगोश, हाथी, ये क्या करते हैं, ये वहाँ की वनस्पतियों का भक्षण करते हैं। और इन शाकाहारी जो जंतु होते हैं इनका भक्षण करने के लिए प्रकृति ने वहाँ पे अनेक मांसाहारी जीवों को जन्म देती है, जैसे लोमड़ी हो गया, शेर हो गया, बाघ, चीता, लकड़बग्घा इत्यादि। तो यानी कि यहाँ पे एक प्रकार से फूड चेन पूरा यहाँ पे कंप्लीट होता है। और यहाँ मांसाहारी जंतुओं और शाकाहारी जंतुओं का बड़े पैमाने पर शिकार भी किया जाता है। किसके द्वारा? जो मांसाहारी जंतु हैं ये शाकाहारियों का बड़े पैमाने पर शिकार भी करते हैं। इसी कारण इसे बड़े आखेट की भूमि, ठीक, लैंड ऑफ बिग गेम्स के नाम से भी जानते हैं या बड़े शिकार की भूमि के नाम से जानते हैं। तो याद रखिएगा, यहाँ से आपको पार्कलैंड मिला, बड़े शिकार की भूमि मिला, कौन है सब? सवाना का है। यहाँ विभिन्न प्रकार के जंतुओं की अधिकता के कारण इसे विश्व का चिड़ियाघर भी बोलते हैं, zoo of the land, sorry zoo of the world, यानी विश्व का चिड़ियाघर। तो किसे बोला जाता है? सवाना को बोला जाता है। सवाना के कई नाम हो गए। सवाना प्रदेशों में कैल्शियम से समृद्ध मृदाएं पाई जाती हैं, ठीक। और यहाँ पे देखिए इसका विस्तार क्षेत्र हम लोग बात करें कि ऑस्ट्रेलिया के उत्तरी भाग में विस्तार है, सूडान हो गया, इथोपिया के उत्तरी भाग में, सोमालिया के उत्तरी में, चाड के दक्षिण में, नाइजर के दक्षिण में, माली, मॉरिटानिया। इतना सब याद करने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी आप एक बार देख लीजिए। नाइजीरिया के उत्तरी भाग में, Burkina Faso, Guinea, Senegal, Guinea Bissau, Angola, Zambia, Malawi, Mozambique के उत्तरी क्षेत्र भाग में, मध्य ब्राज़ील में, बोलीविया में, परागुए में, पेरू के दक्षिण में, मेडागास्कर के उत्तरी भाग में आपका सवाना पाई जाती है, ठीक। तो यहाँ यहाँ ये पाई जाती हैं। और इसमें देखिए वनस्पतियों के जो अलग अलग मंडलों की हमने बात किया था, तो ये तीन मंडल यहाँ पे पाए जाते हैं, ये प्रश्न पूछे गए हैं, ठीक। तो यहाँ पे जो आर्द्र वनस्पतियाँ होती हैं, पहला मंडल होता है ये, ये लंबी और मोटी घास वाली होती है, इनकी लंबाई लगभग दस से तीस सेंटीमीटर होता है, ठीक। दूसरी जो प्रकार की घास है इसमें मंडल है घासों का, छोटी और मध्यम है। और तीसरा आपका यहाँ पे कटीली वनस्पतियाँ और झाड़ियाँ पाई जाती हैं। क्लियर हुआ? तो आपने विषुवत रेखीय जलवायु देखा, सवाना को देखा। अब आप देखिए मानसूनी को, ठीक। इसको हम लोग पूरा दो पार्टों में क्लियर करेंगे, नहीं तो वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा। तो मानसूनी इसमें हम लोग कर लेते हैं, फिर उसके बाद आपका जो नेक्स्ट बचेगा उसको हम लोग करेंगे।
ठीक। मानसूनी देखिए इसका विस्तार पाँच से लेकर तीस डिग्री नॉर्थ और साउथ दोनों अक्षांशों के मध्य पाया जाता है। हालांकि इसका जो एग्जैक्ट जो विस्तार होता है ये बीस से तीस डिग्री, बीस से तीस पैंतीस नॉर्थ और साउथ दोनों भागों में, और ये महाद्वीपों के पूर्वी भागों में दोनों गोलार्धों में मानसूनी जलवायु ए एम से होती है प्रदर्शित, और कहाँ पे ये महाद्वीपों के पूर्वी भागों में, ठीक, इधर ही पाया जाएगा। ऋतु परिवर्तन इस प्रदेश की महत्वपूर्ण विशेषता है। यहाँ छः महीने पौने स्थल से सागर और छः महीने स्थल से सागर से स्थल की ओर चलती हैं। ठीक, जब छः महीने ये स्थल से स्थल या स्थल से सागर की ओर प्रवाहित होंगी पौने, तो ये सनमार्गी पौने ये वर्षा नहीं करती हैं, क्योंकि ये क्या करती हैं, स्थल से सागर की ओर जाएंगी तो इसमें नमी की मात्रा नहीं होगी। लेकिन जब ये उल्टा सागर से स्थल की ओर चलती हैं तब इसमें नमी धारण होता है और इसकी ओर प्रवाहित होने वाली जो ट्रेड विंड्स होती हैं ये क्या करती हैं, वर्षा करती हैं। तो ये आप जानते हैं कि मानसूनी जो प्रदेश होते हैं इसमें वर्षा लगातार तो नहीं होती, लेकिन कुछ समय के लिए यहाँ वर्षा प्राप्त होती है। तो यही आपने देखा कि जब सागर से स्थल की ओर हवाएं चलेंगी तब वर्षा प्राप्त होगी। इस जलवायु प्रदेश का औसत न्यूनतम तापमान साठ डिग्री और अधिकतम जो है बयालीस डिग्री तक यहाँ पाया जाता है। औसत वार्षिक वर्षा की बात करें तो सौ से डेढ़ सौ सेंटीमीटर तक होती है। और यहाँ पे जो मैक्सिमम वर्षा मानसूनों में होती है वो आपका चक्रवाती या पर्वतीय प्रकार की वर्षा होती है। यहाँ पे संवहनी प्रकार की वर्षा बहुत ही कम या ना के बराबर होती है। यहाँ अस्सी प्रतिशत से अधिक वर्षा ग्रीष्म ऋतु में दक्षिण पश्चिम मानसून से होती है। क्या है यहाँ पे मैक्सिमम जो वर्षा होती है कहाँ पे, मानसूनी जलवायु में, वो आपका किस प्रकार की वर्षा होती है? तो ये मानसूनी जलवायु में जो मैक्सिमम वर्षा प्राप्त होती है ये आपका दक्षिण पश्चिम मानसून की वजह से यहाँ पे मैक्सिमम वर्षा होती है। और ये जो क्षेत्र है वो ज़्यादातर ट्रेड विंड्स या व्यापारिक हवाओं के अंतर्गत ही आता है। और उसकी वजह से क्या होता है, उत्तर और दक्षिण की ओर इसमें खिसकाव रहता है और मानसून प्रकार की जो जलवायु यहाँ पे उसकी उत्पत्ति भी देखी जाती है। तो बेसिकली इसका जो विस्तार क्षेत्र आपने देखा है यहाँ पे दस डिग्री से तीस के आसपास बेसिकली यहाँ पे देखा जाता है। ठीक, ये जो पाँच से तीस दिया गया है ये आपका सवीन सर की किताब से लिया गया है। और इस तरह से भी आपका टेन डिग्री से तीस डिग्री के बीच पाई जाती है, क्योंकि सनमार्गी पवनों का वायुदाब पेटियों का जो है ये शिफ्टिंग होता रहता है, फैलाव होता रहता है, कभी आगे कभी पीछे। ठीक, बेसिकली आपका ये दिया गया डाटा के अकॉर्डिंग अगर परीक्षा में ये डाटा दे और ये दे ठीक, तब आप क्या लगाएंगे, दोनों यदि दे तब आप इसको प्रीफर करिएगा, क्योंकि ये एग्जैक्ट इसमें 20 डिग्री और 35 डिग्री वाला भी 5 से लेके 30 डिग्री के बीच आ जाएगा। ठीक, लेकिन यदि अलग अलग दोनों दिया हो और एग्जाम में भी अलग अलग पूछे, ऑप्शन भी एक बार ये बनाए एक बार ये, तो जो दे वही लगाइए। ठीक, तो ये कई किताबों में आपको अलग अलग मिलेंगे, इसलिए बता दिया जाता है कि अब आपके परीक्षा में किस तरह से प्रश्न दिया गया है ये आपको देखना है। और आप यूपी के कमीशन की हम लोग बात करें या कहीं का भी कमीशन हो, तो वहाँ पे जो प्रश्न दिए जा रहे हैं उसके उत्तर कब क्या बता दे वो खुद ही कमीशन को पता होता है, और कोई एक्सपर्ट वहाँ के मुश्किल होता है कि किताबों में आपको चीज़ें देखने को जल्दी मिलें, क्योंकि आपने पीजीटी में देखा होगा कि रुको जाओ नियतिवाद जो है यूपी पीजीटी में उन्होंने कहा नहीं टेलर ने नहीं मैकिंडर ने दिया है। <clears throat> ठीक, तो यहाँ शीत ऋतु में कुछ भागों में शीतोष्ण चक्रवातों से तथा ग्रीष्म ऋतु में उष्णकटिबंधीय चक्रवातों से वर्षा होती है। मैक्सिमम वर्षा किसमें होती है? ग्रीष्मकाल में होती है, अस्सी परसेंट से अधिक। लेकिन यहाँ पे विंटर सीजन में भी शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों से वर्षा होती है। और ग्रीष्म ऋतु में किससे होती है? उष्णकटिबंधीय चक्रवातों से और पर्वतीय वर्षा से। यह जलवायु प्रदेश वर्ष भर सनमार्गी या ट्रेड विंड या व्यापारिक पवनों के प्रभाव में पड़ता है और यहाँ पे पतझड़ वनों का भी विस्तार पाया जाता है। भारत में सर्वाधिक क्षेत्रफल पर होने वाली वर्षा सौ से डेढ़ सौ के आसपास जो वर्षा होती है ये शुष्क मानसूनी वर्षा ही है। यहाँ पे शुष्क पतझड़ वनों का विस्तार पाया जाता है। ठीक, भारत में पतझड़ वनों का विस्तार यहाँ पे पाया जाता है। यहाँ के वृक्ष पतझड़ वनों के साल हैं, सागौन है, शीशम है, पीपल है, बरगद, जामुन, महुआ, आम, नीम, सीता, अशोक, बांस, सेमल और ढाल, हर्रे, बहेड़ा, आंवला, ये सभी क्या हैं, यहाँ के वृक्ष हैं। एक्सलवुड भी यहाँ का वृक्ष है मानसूनी प्रदेशों का। यहाँ पर मध्यम आकार के जंतु पाए जाते हैं, कुत्ता, बिल्ली, गाय, भैंस। तो मानसूनी में आपका अपना इंडिया भी है मानसूनी के अंतर्गत। अब विस्तार देख लीजिए, यहाँ से आपका भारत है, Sri Lanka, Pakistan, Nepal, Bhutan, Bangladesh, Myanmar, Thailand, Laos, Cambodia, Vietnam, Philippines, Mexico का उत्तरी पार्ट, यूएसए का दक्षिणी भाग, ब्राजील का मध्य पूर्वी भाग, मोजाम्बिक, मेडागास्कर का उत्तर पूर्वी भाग जो है मानसूनी जलवायु के अंतर्गत शामिल किया जाता है। अब देखिए यहाँ पे अगर आप फिगर बनाएंगे मानसूनी जलवायु का, तो यदि हम लोग बात करें तो ये आपका देखिए दक्षिण अमेरिका हो गया। एक रफली हम आपको समझा दे रहे हैं यहाँ से, ठीक, ताकि ये आपका इंडिया हो गया, इधर आपका ये इंडोनेशिया हो गया, यहाँ मलेशिया हो गया, सिंगापुर हो गया, ये मलेशिया हो गया, ये सिंगापुर हो गया, ठीक। और ये पाँच डिग्री से तीस डिग्री के बीच है, तो यहाँ तक आप ले सकते हैं इसको मानसूनी जलवायु को। यहाँ पे आपका इसको कलर जो है हम लोग बदल लेते हैं। ये पूरा यहाँ पे आपका मानसूनी जलवायु होगी। ब्राज़ील का उत्तरी भाग आपने देखा ही, यहाँ पे आपका मानसूनी जलवायु पाई जाएगी, ठीक। आपने कहाँ पे देखा था? पूर्वी भागों में महाद्वीपों के, ठीक। यहाँ पे आपका पूरा जो है मानसूनी है, ये भी पूरा मानसूनी है इधर। और ऑस्ट्रेलिया, यहाँ देखिए ऑस्ट्रेलिया नहीं बनाया गया है, तो ऑस्ट्रेलिया का जो उत्तरी भाग है यहाँ पे, तो ऑस्ट्रेलिया में उत्तरी भागों में ये पाया जाएगा। यहाँ पे देखिए मेडागास्कर नहीं बनाया गया है, तो मेडागास्कर में पूरा ये जलवायु पाई जाएगी। तो ये महाद्वीपों के पूर्वी भाग में मानसूनी जलवायु पाई जाती है, ठीक। चलिए आगे हमारा है उष्ण मरुस्थलीय जलवायु है। उष्ण मरुस्थलीय जलवायु, इसको हम लोग जो है यहाँ पे टाइम आपका जो है लगभग थर्टी मिनट का हुआ है, चलिए फोर्टी मिनट के आसपास इसको हम लोग कवर करते हैं। और ये आपका देखिए उष्णकटिबंधीय मरुस्थलीय जो जलवायु है, यानी हॉट डेजर्ट जो क्लाइमेट है, इसके बारे में हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि आखिर इसमें क्या क्या है, कहाँ कहाँ तक ये पाया जाता है। तो यहाँ पे आपका जो उष्णकटिबंधीय शुष्क रेगिस्तान या सहारा टाइप का है वो अलग यहाँ पे दिया गया है, हॉट डेजर्ट टाइप का। यहाँ पे देखिए ये आपका पंद्रह से लेके तीस या बीस से लेके पैंतीस इसके बीच ये पाया जाता है। इसका विस्तार है, इसे बी डब्ल्यू एच से भी प्रदर्शित करते हैं। और यहाँ पे ये मध्य महाद्वीपों के पश्चिमी भाग में पाया जाता है। कहाँ पे? दोनों गोलार्धों में। पूर्वी भाग में आपने देखा था कौन सा था? मानसूनी क्लाइमेट था। मानसूनल क्लाइमेट जो है पूर्वी भाग में था। और ये आपका जो हॉट डेजर्ट क्लाइमेट है ये वेस्टर्न पार्ट में, किसमें? महाद्वीपों के पश्चिमी भाग में, वेस्टर्न पार्ट में ये पाया जाएगा। और दोनों गोलार्धों में इसकी आदर्श दशा कहाँ पे पाई जाती है? सहारा मरुस्थल में पाई जाती है। और इसीलिए इसे सहारा तुल्य जलवायु के नाम से भी जाना जाता है, ठीक। और यहाँ पे वर्षा की मात्रा भी काफ़ी कम होती है। यहाँ जो न्यूनतम ताप होता है ये साठ डिग्री के आसपास होता है और अधिकतम ये अड़तालीस यहाँ पे पाई जाती हैं, ठीक। औसत वर्षा की बात करें तो पचास सेंटीमीटर से वर्षा नहीं ज़्यादा होती है।
और मरुस्थल क्या होता है ये भी समझ लीजिए कि ऐसा भूभाग होता है जहाँ पर औसत वार्षिक वर्षा 25 सेंटीमीटर से कम हो। तो डेजर्ट की परिभाषा भी यहाँ से समझ लीजिए। उसके बाद देखिए यहाँ पर जैव विविधता का जो मान होता है बहुत कम होता है और जलवायु प्रदेश में सर्वाधिक दैनिक तापांतर भी पाया जाता है। यहाँ दैनिक तापांतर 22 से लेकर 28 के मध्य होता है और यहाँ वार्षिक तापांतर बहुत ऊंचा होता है। यहाँ की वनस्पतियों को मरुद्भिद या जीरोफाइट्स के नाम से भी जाना जाता है और यहाँ की जो वनस्पतियाँ हैं उसमें आप समझ सकते हैं कौन सा होगा जीरोफाइट में। खजूर है, नागफनी है, बेर है, बबूल है, कटीली जो वनस्पतियाँ हैं या झाड़ियाँ हैं, इनका विस्तार यहाँ पे ज़्यादा देखने को मिलता है। मरुस्थलों में पाई जाने वाली वनस्पतियों में अनेक प्रकार के अनुकूलन पाया जाता है। जैसे इसमें वाष्पन, वाष्पोत्सर्जन को कम करने के लिए पेड़ पौधे क्या करते हैं, अपने जो पत्तियाँ हैं ये कांटों में परिणित कर लेते हैं, जैसे नागफनी है, ठीक। या तो पत्तियाँ अल्प विकसित यहाँ पे पाई जाती हैं या बबूल और बेर यहाँ पे उगते हैं, उनकी पत्तियाँ देखते हैं आप कितनी छोटी छोटी होती हैं, ताकि वाष्पन या वाष्पीकरण कम हो, ठीक। और वो उनका ये नेचर होता है वहाँ पे, चूँकि वर्षा वगैरह मिलेगा नहीं, नमी मिलेगी नहीं तो क्या करेंगे। वृक्ष मांसल यहाँ पे होते हैं, अर्थात इनकी जो छाल होती है ये क्या होती है, मोटी यहाँ पे छालें पाई जाती हैं। जल की तलाश में जड़ें जो हैं बहुत गहराई तक जाती हैं। यहाँ की वनस्पतियों की जड़ें जो है सुविकसित पाई जाती हैं, क्योंकि वो जल की तलाश में काफ़ी विकसित हो जाती हैं। यहाँ छोटे छोटे जंतु, छिपकली हो गया, रोडेंट्स आदि पाए जाते हैं। अपवाद स्वरूप विशाल जीव ऊँट भी इसी जलवायु प्रदेश में मिलता है, ठीक। और आपने यहाँ के छिपकलियों और रोडेंट्स को देखा होगा, सर्प वगैरह जो छोटे छोटे यहाँ पे होते हैं, उनका कलर भी रेत की तरह ही होता है, ठीक, मरुस्थलों में। और ये आप देखते हैं कि ये क्या करते हैं, इसी में मूवी वगैरह में आपने देखा होगा कि ये क्या करते हैं, कैसे जो सर्प, चलिए सर्प भी बना दिया जाए, तो ये अपना ऐसे घूम के इसी मिट्टी में मिल जाते हैं, ठीक, इसी में छिपे रहेंगे और अचानक जब ये अपना शिकार देखते हैं तो बहुत स्पीड से इसको कैप्चर कर लेते हैं, क्योंकि आपको आसानी से दिख नहीं पाते। इनका जो कलर होता है वही रेत का भी कलर होता है, इसलिए ये उसमें क्या करते हैं, मिक्सअप हो जाते हैं और बहुत जहरीले भी होते हैं। यह जलवायु प्रदेश सहारा मरुस्थल में, जितने मरुस्थल हैं सब में आपका ये उष्ण मरुस्थलीय जलवायु पाई जाती है, सहारा तुल्य जलवायु पाई जाएगी। कैलिफोर्नियाई मरुस्थल में आटाकामा में, नामिब हो गया, कालाहारी हो गया, पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया हो गया, ठीक, इंडिया का जो थार का मरुस्थल है, इन सभी में आपका ये जलवायु पाई जाएगी, मरुस्थलीय जलवायु। अब है नेक्स्ट आपका चाइना टाइप की, ठीक। तो चाइना टाइप जलवायु को इसे सी ए से प्रदर्शित करते हैं और यह जलवायु 25 से लेकर 40 डिग्री अक्षांशों के मध्य महाद्वीपों के पूर्वी भागों में पाई जाती है। मानसूनी जलवायु भी कहाँ थी, पूर्वी में। मरुस्थली जो जलवायु थी कहाँ थी? पश्चिमी में महाद्वीपों। और फिर चाइना टाइप क्या है? ये पूर्वी भागों में दोनों गोलार्धों में पाई जाती है। विस्तार 25 से 40 है, किंतु यह जलवायु दक्षिणी गोलार्धों की तुलना में उत्तरी गोलार्धों में अधिक क्षेत्रफल पर विस्तृत है। ये देखिए प्रश्न यहाँ से बना सकता है। यह जलवायु चीन के पूर्वी भागों में, जापान के हांसू, क्यूशू, शिकोकू द्वीपों पर, यूएसए के दक्षिण पूर्वी, मध्य पूर्वी भागों में, ब्राजील के दक्षिणी भागों में, पराग्वे में, उरुग्वे में, दक्षिण पूर्वी अफ्रीका यानी विकासशील देशों में, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के पूर्वी तटों के सहारे ये जलवायु पाई जाती है, जो चीन तुल्य जलवायु है। चीन तुल्य जलवायु को शीतोष्ण मानसूनी जलवायु के नाम से भी जाना जाता है। इसकी अधिकांश विशेषताएं उष्ण मानसूनी जलवायु के समान ही है। अंतर केवल इतना पाया जाता है कि यहाँ कम तापमान के आधार पर यह किया जाता है। अंतर केवल टेम्परेचर की वजह से किया जाता है कि यहाँ पे शीत ऋतु का औसत तापमान चार से लेकर दस डिग्री के मध्य होता है तथा ग्रीष्म ऋतु में जो तापमान होता है इक्कीस से लेकर सत्ताईस के आसपास होता है। यहाँ की जो औसत वार्षिक वर्षा पचहत्तर से डेढ़ सौ के आसपास होती है सेंटीमीटर में, और कुछ तटीय भागों में उष्णकटिबंधीय चक्रवातों तथा कपासी बादलों के प्रभाव की वजह से 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा भी प्राप्त करते हैं ये जलवायु प्रदेश। इस प्रकार कुछ पश्चिमी भागों में शीतोष्ण चक्रवातों से भी शीत ऋतु में अत्यधिक वर्षा हो जाती है। यहाँ पतझड़, सदाबहार दोनों प्रकार के वनों का विस्तार पाया जाता है। अब यहाँ पे देखिए जंतु के बारे में बात कर लें, कौन से जंतु हैं इसमें? हिरण, खरगोश, गिलहरी, लोमड़ी, ये अधिकांश जो है क्या होते हैं, ये वर्षा यहाँ पे ग्रीष्म ऋतु में ज़्यादातर वर्षा देखने को मिलती है और ये आपके जीव यहाँ पे पाए जाते हैं चाइना तुल्य जलवायु में या चीन तुल्य जलवायु में। इसके बाद मेडिटेरेनियन है यानी भूमध्य सागरीय जलवायु है, तो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। इसमें आपका हम लोगों ने क्लियर किया जो चीन तुल्य हो गया, आपका उष्ण मरुस्थलीय हो गया, मानसूनी हो गया और आपका विषुवत रेखीय हो गया, समाना तुल्य हो गया। तो ये वीडियो जो आप लोग देखेंगे इसको आप कहीं भी आपको लगे कि यहाँ पे ये चीज़ें गलत बताई गई हैं या कहीं पे भी आपको लगे कि नहीं नहीं समझ में आया तो आप निश्चित तौर पे कमेंट कर सकते हैं। ठीक, और यहाँ पे देखिए हमने आपको फिगर जो है मरुस्थलों वाला नहीं दिखाया, तो मरुस्थल वाला यहाँ से आप फिगर समझ सकते हैं। जैसे ये आपका क्या हो गया, दक्षिण अमेरिका, इधर कैलिफोर्निया बन गया और ये आपका जो है उत्तरी अमेरिका बन गया, इधर आपका क्या है ये, ये अफ्रीका बन गया, इधर आपका ये इंडिया हो गया, मलेशिया हो गया ये, ठीक, यहाँ पे आपका चाइना हो गया। और हम लोग बात कर रहे हैं किसकी, मरुस्थलीय जलवायु की। तो मरुस्थलीय जलवायु यहाँ से आप सहारा तुल्य जलवायु है, ठीक, ये पूरा हो गया। इधर भी मरुस्थल है, यहाँ भी हो गया। ये अपना इंडिया में थार का मरुस्थल इसमें आ गया। और ऑस्ट्रेलिया भी देखिए बनाया नहीं गया तो ऑस्ट्रेलिया का ये वाला पूरा पार्ट जो है मरुस्थलों में आ जाता है। यहाँ पे आपका जो है सहारा तुल्य जलवायु पाई जाएगी। यहाँ पे आपका आटाकामा का हो गया, ठीक। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपका सोनोरन का है मरुस्थल वाला एरिया, तो इसमें ये शामिल कर दिया जाएगा। और चीन तुल्य कहाँ पे हो जाएगी, तो चीन तुल्य देखिए जलवायु आपका, इसको चीन तुल्य को ग्रीन से कर देते हैं, ठीक। ये आपका हमने यहाँ पे बात किया कि जो अमेरिका का पूर्वी वाला एरिया है, ठीक। और यहाँ पे आपका पराना बेसिन हो गया, रायो डी प्लाटा मैदान हो गया यहाँ पे भी। और अफ्रीका में देखिए आपका नेटाल प्रांत है, नेटाल प्रांत में भी आपका चीन तुल्य जलवायु है। और ऑस्ट्रेलिया का जो पूर्वी ऑस्ट्रेलिया वाला भाग है यहाँ पे, यहाँ पे भी आपका चीन तुल्य पाई जाती है। और ये अपना चाइना है तो चाइना में पूरा चीन तुल्य होगा ही। और यहाँ पे देखिए जापान में आपका होकाइडो को छोड़ के हांसू, क्यूशू और शिकोकू, यहाँ पे आपका इसका विस्तार पाया जाता है चीन तुल्य जलवायु का, ठीक। तो ये पूरा क्लियर हुआ, चीन तुल्य भी हो गया। और फिर से आपका दोबारा देखिए मैप के थ्रू आप समझना चाहेंगे सूडान तुल्य, इसको हम लोग इस कलर से करते हैं। यह आपका जो है सूडान तुल्य है या समाना तुल्य आप समझ सकते हैं। तो ये देखिए ये पूरा जो घास का मैदान यहाँ पे आपका पाया जाता है, इधर भी घास का मैदान है, ये समाना तुल्य जलवायु हो गई। अफ्रीका में आपका ये पूरा अफ्रीका इधर वाला समाना तुल्य हो गया, ठीक। इधर भी आपका घास का मैदान वगैरह है, उसी स्थिति को ये भी प्रदर्शित करता है। न्यूजीलैंड में भी जो पार्कलैंड वगैरह है, ठीक, हंगरी वगैरह में भी आपका सवाना टाइप का हो जाएगा। मानसूनी की हम लोग बात करें तो मानसूनी आपका ये पूर्वी भागों में ही है, तो मानसूनी को पीले से कर लेते हैं, ठीक। मानसूनी आपका देखिए यहीं पे मानसूनी भी पाया जाएगा, पूरा मेडागास्कर आपका मानसूनी हो जाएगा। इंडिया अपना हो गया मानसूनी पूरा, ये पूरा मानसूनी हो गया, Laos, Vietnam, Malaysia, Indonesia, Thailand, ठीक। और यहाँ पे आपका जो मध्य अमेरिका है ये भी आपका पूरा मानसूनी हो गया, और इधर यहाँ पे आपका ये मानसूनी हो गया। तो ये आप समझने के लिए है आपका एक बार कि ताकि रिवीजन आपका हो जाए। और इक्वेटोरियल, तो इक्वेटोरियल आप जान ही रहे हैं, इक्वेटोरियल को ब्लैक से कर देते हैं, ठीक। इक्वेटोरियल को हम लोग ब्लैक में देखते हैं, ये आपका इधर वाला पूरा ये इक्वेटोरियल हो जाएगा, ठीक। इसमें जितना आ रहा है सब इक्वेटोरियल आ जाएगा।
ठीक, तो यहाँ तक हम लोग इतना ही देखेंगे। इसके बाद इसका एक दूसरा वीडियो मिल जाएगा जिसमें हम लोग इसको एक्सप्लेन किए रहेंगे।